योगी सरकार की बड़ी सौगात, स्कूल के बच्चों को मिलेंगे एक हजार दो सौ रुपए। योगी सरकार ने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी डी बी टी के माध्यम से सरकारी स्कूल के बच्चों के खाते में एक हजार दो सौ रुपए जमा करने का फैसला लिया है। छात्रों की यह रकम ड्रेस, स्टेशनरी और स्कूल बैग के लिए दी जाएगी। फिलहाल यूपी के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों को एक हजार एक सौ रुपए दिए जा रहे हैं। इसमें केंद्र सरकार छह सौ रुपए और राज्य सरकार पांच सौ रुपए अपने बजट से देती है। योगी सरकार ने मंगलवार छब्बीस जुलाई दो हज़ार बाईस को बेसिक शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर भी मोहर लगा दी है। नए प्रस्ताव में उत्तर प्रदेश के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को एक हजार दो सौ रुपए देने की भी मंजूरी मिली है। योगी सरकार के इस फैसले से लगभग एक करोड़ नब्बे लाख छात्रों को फायदा होगा। यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Aadityanath की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक में नौ प्रस्तावों को मंजूरी मिली है। बेसिक शिक्षा विभाग के स्कूली बच्चों को डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी डी बी टी के माध्यम से बारह सौ रुपए की धनराशि दी जाएगी। फिलहाल यूपी के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों को ग्यारह सौ रुपए दिए जा रहे हैं। इसमें से दो जोड़ी ड्रेस के लिए छह सौ रुपए, स्वेटर के लिए दो सौ रुपए, जूते मोजे के लिए एक सौ पच्चीस रुपए और बैग के लिए एक सौ सत्तर रुपए शामिल है। इसके अलावा चार कापियां, दो पेंसिल, दो रबर और दो कटर के लिए पैसे दिए जाएंगे। यह प्रक्रिया अगस्त के पहले सप्ताह से शुरू हो सकती है। हम आपको बता दें कि केंद्र सरकार की ओर से छह सौ रुपए और राज्य सरकार की ओर से पांच सौ रुपए अपने बजट से देती है। वहीं माता पिता या अभिभावक के साथ अब बच्चे को आधार कार्ड का भी वेरिफिकेशन कराया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अब तक नामांकित एक करोड़ इक्यानवे लाख छात्रों में से एक करोड़ इकतालीस लाख के आधार कार्ड वेरिफिकेशन हो चुके हैं। ऐसे ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।